दोस्तों, अगर आप अपने मोबाइल में सेटिंग ओपन करेंगे और यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे तो Accessibility नाम का एक सेटिंग दिया होता है और ये सेटिंग दोस्तों सभी मोबाइल फ़ोन में होता है, चाहे किसी भी कंपनी का आपके पास मोबाइल फ़ोन क्यों ना हो। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं इस Accessibility setting के अंदर कई ऐसी खुफिया सेटिंग, कई ऐसे खुफिया फीचर छिपे हैं जिसे दोस्तों यूज़ करके आप अपने मोबाइल का जो battery backup है उसे बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर सकते हैं। यहाँ तक कि दोस्तों आप इसी Accessibility setting से अगर आपका mobile hang करने लग गया है तो उसे भी दोस्तों आप सॉल्व कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों Accessibility setting से ना फ़ोन हैंग होगा ना दोस्तों बैटरी जल्दी ख़त्म होगा। एक सेटिंग से आपका दो दो फायदा होने वाला है, लेकिन बहुत लोग इसके बारे में जानते ही नहीं है। इसीलिए इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको Accessibility setting के कुछ ऐसे हिडन फीचर बताऊंगा जिसके यूज़ करके आप अपने मोबाइल का battery backup भी बढ़ा पाएंगे और मोबाइल का जो hang problem है उसे भी सॉल्व कर पाएंगे। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आएगा तो Like और share करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को Subscribe कर लेना। तो आइए दोस्तों मैं आपको Accessibility setting के हिडन फीचर्स के बारे में बता देता हूं, जिसे अगर आप अपने मोबाइल में कर लेते हैं तो आपके मोबाइल के अंदर दो दो फायदे होने वाले हैं। बैटरी भी ज़्यादा चलेगा और कभी हैंग भी नहीं होगा आपका मोबाइल, ठीक है। तो उसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपने मोबाइल का जो सेटिंग है इसे ओपन कर लेंगे, ठीक है। आपको भी सेटिंग ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिल जाता है Accessibility setting, ठीक है। कई कई फ़ोन में ये किसी और सेटिंग के अंदर होता है, तो आपको सर्च कर लेना है आपके फ़ोन में Accessibility setting कहाँ है, ठीक है। उसके बाद आपको इसी सेटिंग को ओपन कर लेना है। अब इसे ओपन करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे इसके अंदर एक नहीं बहुत से अलग-अलग टाइप के सेटिंग दिए हुए हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। अब ये सेटिंग ओपन करोगे तो इसके अंदर भी अलग-अलग सेटिंग है, समझ रहे हो। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट Accessibility setting सबके मोबाइल में होता है, बस आपको इसके बारे में बोल सकते हो ना जानकारी सही से नहीं होती कि इसे आप कैसे इस्तेमाल करेंगे। इसी वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने जा रहा हूँ कौन-कौन सा सेटिंग करने से आप अपने फ़ोन का battery backup बढ़ा सकते हैं और मोबाइल का hang problem खत्म कर सकते हैं, ठीक है। तो जो सबसे पहला यहाँ पर सेटिंग करना है वो करना है दोस्तों टॉक बैक के अंदर। तो आपको टॉक बैक के ऊपर क्लिक करना है। अब कई कई लोग क्या करते हैं, अपने मोबाइल में ये जो टॉक बैक है गलती से ऑन कर देते हैं। इसे ऑन करने के बाद दोस्तों मोबाइल को चला नहीं पाते, क्योंकि फिर बोलकर ही मोबाइल को चलाना होता है और सही से ये यूज़ नहीं होता। बोल सकते हो ना आपके फ़ोन का जो बैटरी है वो काफ़ी तेज़ी से यूज़ होता है और इसकी वजह से मोबाइल भी कई बार हैंग हो जाता है, समझ रहे हो। तो कभी भी आपको अपने मोबाइल में ये जो टॉक बैक है इसे ऑन करके नहीं रखना है। यहाँ पर आप देख लीजिए मैंने इसे बंद करके रखा है, सेम टू सेम आपको भी करना है, इसे बंद करके रखना है, ठीक है, इसे ऑन नहीं करना है, ठीक है। ये पहला सेटिंग हो गया जिसे आपको ऑन ही नहीं करना है। इससे दोनों फायदा होगा, बैटरी भी बचेगा और मोबाइल हैंग नहीं होगा, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों दूसरे नंबर का सेटिंग करना है विजुअल इन्हेंसमेंट के अंदर, ठीक है। तो इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इस प्रकार से ये जो है ओपन होकर आ जाता है। अब इसी के अंदर दोस्तों थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर दूसरे नंबर का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग होता है, जिसे करने के बाद दोस्तों ज़िंदगी में कभी भी आपका mobile hang नहीं करेगा। सही सुना दोस्तों आपने, कितना भी पुराना आपका mobile क्यों ना हो जाए, 10 साल 20 साल, लेकिन कभी भी आपका mobile hang नहीं होगा अगर आप अपने mobile में ये वाला सेटिंग कर लेंगे, जिसका नाम है रिमूव एनिमेशन। और बाय डिफ़ॉल्ट आप देखेंगे ये यहाँ से जो है बंद होता है, बस आपको इसे यहाँ से ऑन कर देना है। इसे ऑन करने के बाद दोस्तों आप अपने mobile में तुरंत देखेंगे ना जो स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। जैसा कि आप यहाँ पर अभी देख सकते हैं कितना फास्ट तरीके से सेटिंग ओपन हो रहा है, समझ रहे हो। ये सेटिंग एक ऐसा होता है हमारे mobile में जिसे ऑन करने के बाद हमारा जो mobile है वो काफ़ी ज़्यादा बूस्ट हो जाता है और हैंग नहीं करता, समझ रहे हो। तो ये सेटिंग आपको यहाँ पर कर लेना है दूसरे नंबर का, ठीक है। Mobile ज़िंदगी में हैंग नहीं होगा। उसके बाद बैक कर देना है। बैक करने के बाद अब आपको करना है तीसरे नंबर का सेटिंग, ठीक है। तो तीसरे नंबर का सेटिंग करने के लिए डायरेक्टली आपको चले आना है एडवांस सेटिंग के अंदर। इस सेटिंग को करने से दोस्तों आपके mobile का जो बैटरी है वो कई दिन तक चलेगा एक बार चार्ज करने पर, समझ रहे हो। यानी कि आप अपने mobile का जो battery backup है उसे बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर आप आ जाएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा फ्लैश नोटिफिकेशन, आप देख सकते हैं। तो इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे दो दो जो सेटिंग है ये ऑन हो रखा है और ये दो ऐसे सेटिंग होते हैं जो हमारे mobile का जो बैटरी है उसे पूरी तरह से ख़त्म कर देते हैं, पता ही नहीं चलता बैटरी कहाँ पर गया, ठीक है। अब ये सेटिंग करते क्या है मैं आपको समझाता हूँ। सबसे पहले है कैमरा फ्लैश नोटिफिकेशन, यानी अगर आपके mobile में कोई भी नोटिफिकेशन आएगा ना तो कैमरा का ये जो फ्लैश दिया होता है ना ये काफ़ी तेज़ तेज़ जो है ब्लिंक होता है, जिसकी वजह से हमारे mobile का जो बैटरी है वो काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है, क्योंकि टॉर्च बहुत ज़्यादा बैटरी को यूज़ करता है, समझ रहे हो। तो ये जो सेटिंग है सबसे पहले आपको यहाँ से बंद कर देना है। उसके बाद दूसरा है स्क्रीन फ्लैश नोटिफिकेशन, यानी जब भी हमारे मोबाइल फ़ोन पर कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो ऐसे में आप देखे होंगे ये जो स्क्रीन है ये ब्लिंक होता है बार बार, जितने भी मैसेज आएंगे बार बार ब्लिंक होता है। इससे भी दोस्तों हमारे फ़ोन का जो बैटरी है वो बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, समझ रहे हो। तो अगर आप चाहते हैं आपके mobile का जो बैटरी है वो सेव हो तो इस वाले सेटिंग को भी यहाँ से आपको बंद कर देना है, समझ गए। तो ये तीसरे नंबर का दोनों सेटिंग जो यहाँ पर दिया हुआ है इसे आपको बंद कर देना है, कोई भी सेटिंग यहाँ पर ऑन करके नहीं रखना है, इससे कोई भी नुकसान नहीं होगा, बल्कि आपके फ़ोन का बैटरी बहुत ज़्यादा सेव होगा, समझ गए। जिसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से जो है बैक करके वापस से Accessibility के मेन सेटिंग के अंदर चले आना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको करना है फोर्थ नंबर वाला सेटिंग, जिसे करने से आपके मोबाइल फ़ोन का जो battery backup है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और mobile कभी हैंग नहीं होगा, ठीक है। ये फोर्थ नंबर का सेटिंग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसे करने के लिए यहाँ पर दिया है इंटरेक्शन नाम का एक सेटिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ से स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऐसा सेटिंग देखने को मिलता है जो बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है, जिसका नाम है इग्नोर रिपीटेड टच।
मतलब कि कई बार क्या होता है, हमारा mobile जेब में हम रख देते हैं और अचानक से भाई हम ओपन करके देखते हैं तो क्या-क्या अलग-अलग ऐप ओपन हो गए रहते हैं, किसी को कॉल चला गया रहता है, कई कई फ़ोटोज़ क्लिक हो जाते हैं, वीडियोस बन जाते हैं और mobile बहुत ज़्यादा ओवर हीट हो जाता है। ऐसे केस में आपने देखा होगा ना, जेब में फ़ोन रहता है तो ऑटोमेटिक स्क्रीन ऑन हो जाता है और इधर उधर के ऐप चालू हो जाते हैं, जिससे दोस्तों आपके फ़ोन का जो बैटरी हेल्थ है वो बहुत ही तेज़ी से ख़राब होता है, एकदम बैटरी ख़त्म हो जाता है, आपको पता भी नहीं चलता और बहुत ज़्यादा ऐप ओपन होने की वजह से mobile भी hang करने लग जाता है। तो इसी वजह से दोस्तों यहाँ पर एक ऐसा सेटिंग दिया हुआ है इग्नोर रिपीटेड टचेस, इसे बस आपको यहाँ से ऑन कर देना है। इसे ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर सेकंड मिलता है, इसे आप सेट कर सकते हैं कितने सेकंड का जो है आप डिले रखना चाहते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। सेकंड सेट करने के बाद दोस्तों अब होगा क्या, अब आप अपने mobile को जेब में डालेंगे ना, मान लीजिए इधर उधर टच होगा स्क्रीन पर तो भी कुछ ओपन नहीं होगा, कुछ भी मतलब बोल सकते हो ना वीडियो शूट नहीं होगा, कोई ऐप ओपन नहीं होगा, फालतू का इधर उधर मतलब कि कहीं पर भी आपके सेटिंग ओपन नहीं होगा। तो ये सेटिंग करने से दोस्तों कितने सारे फायदे हैं आप सोच सकते हैं। तो ये चार सेटिंग दोस्तों मैंने यहाँ पर बताया है। ये चार सेटिंग अगर आप अपने mobile के Accessibility के अंदर कर लेते हैं तो डेफिनेटली मैं बोलूँगा दोस्तों आपका mobile बोल सकते हो ना पहले से काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो जाएगा और बैटरी भी लंबे समय तक चलेगा। एक बार आप खुद ट्राई करेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा। तो अगर आपको दोस्तों यह video पसंद आए तो इस video को like और share करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को Subscribe कर लेना। Thank you दोस्तों, bye bye, take care.